आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव, आप मेरे साथ देख रहे हैं दोस्तों बात अपने देश की। दोस्तों, देश में कोई नया परिवर्तन होता है या कोई नई चीज़ होती है, चाहे वो राजनीतिक लिहाज से हो, चाहे आध्यात्मिक लिहाज से हो या जन लिहाज से हो, जनता के लिहाज से हो, हमेशा उसकी तारीफ होनी चाहिए। पर राजनीति आज इस तरह की हो गई है कि केवल केवल राजनीतिक उद्देश्य को पूर्ति करने के लिए केवल बयानबाजी जारी है। लोग किसी भी मुद्दे को किस हद तक लेके जा सकते हैं, ये हम आज की बयानबाजी में और आज की राजनीति में देख रहे हैं। मैं मानता हूं कि उत्तर प्रदेश का चुनाव बहुत बड़ा चुनाव होता है और उत्तर प्रदेश से ही देश की राजनीति तय होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं केंद्र का रास्ता भी, केंद्र की सत्ता का रास्ता भी उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। सबसे बड़ी आबादी वाली राज्य होने के नाते उत्तर प्रदेश की बहुत बड़ी भूमिका है केंद्र में। और चूंकि जब केंद्र में भी भाजपा सरकार हो, उत्तर प्रदेश में भी भाजपा सरकार हो, तो कहीं ना कहीं इसका लाभ सरकार तो लेगी लेगी और इसका लाभ विपक्ष भी लेगा, क्योंकि वो कहीं ना कहीं राज्य सरकार के इशारे से केंद्र सरकार को आरोप बनाएंगे, हमला करेंगे और कहीं केंद्र सरकार के बहाने उत्तर प्रदेश सरकार को हमला करते नजर आएंगे। चूंकि चुनाव इस समय जो चुनाव हम देख रहे हैं, जो पांच राज्यों में चुनाव है, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर और पंजाब, अलग-अलग बातें होती हैं, अलग-अलग चर्चाएं होती है और एक अलग तरह की राजनीति आज चर्चा में है, वो है गठबंधन की राजनीति। वो राजनीति जिस पर किसी भी अन्य बात का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। कल उत्तर प्रदेश की आध्यात्मिक नगरी यानी काशी विश्वनाथ का धाम वाराणसी, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र भी है, वहां पर वहां लोकार्पण किया गया। विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर का लोकार्पण किया गया, काशी कॉरिडोर का लोकार्पण किया गया। बहुत बड़ा कार्यक्रम रहा। प्रधानमंत्री स्वयं वहां गए थे, उनके साथ उत्तर प्रदेश की राज्यपाल, मुख्यमंत्री, डिप्टी सीएम और तमाम बड़े नेता इसमें शामिल हुए। और शाम को गंगा आरती के समय जिस प्रकार से दीपक जगमगा और रहे थे, तो निश्चित ही काशी की जो महिमा जो हमारे वेद पुराण में गाई जाती है, वैसा ही नज़ारा था।
पर यहां पर केवल और केवल आध्यात्म को राजनीतिक रूप से हमला करने की एक जो पुरानी परंपरा रही है वो हमेशा से आगे रही है। क्योंकि आज के समय में भी अगर कोई काम बेहतर होता है तो उसको केवल एक रूप से देखा जाता है कि नहीं, इस मुद्दे से भी राजनीति चमकाई जाएगी। पर यह मुद्दा केवल एक चीज तक ही क्यों सीमित होता है? अगर कोई बड़ा काम अन्य धर्म में होता है, अगर अन्य धर्म, अन्य किसी धर्म में कोई काम होता है, बड़ा उत्सव होता है, तो उसमें राजनीति नहीं बताई जाती है। पर अगर ये काम किसी मंदिर में होता है, किसी आध्यात्मिक नगरी में होता है, तो इसको निशाना जरूर बनाया जाता है, जरूर कहा जाता है कि इसके सहारे आदमी अपनी राजनीति को मेहनतन कर रहे हैं और आध्यात्म के सहारे राजनीति की व्यवस्था की जा रही है, क्योंकि चुनाव बहुत बड़ा है और दिलचस्प भी है। हमने देखा जिस तरह से वहां पर लोकार्पण हुआ और बड़ा कार्यक्रम हुआ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां स्वयं गए थे और उन्होंने इस कार्यक्रम में भाग लिया और जनता को, जो बनारस की जनता है, जो उनका संसदीय क्षेत्र भी है, वहां के लोगों को सौगात दी। पर वहीं ये मुद्दा विपक्ष पे भी हमले के रूप में मिल गया। विपक्ष कहता रहा कि केवल और केवल यहाँ राजनीति की जा रही है, केवल जानबूझ के उस समय ही लोकार्पण किया जा रहा है जब चुनाव है। तो जब बनेगा तभी तो लोकार्पण होगा, चुनाव से क्या संज्ञा। अगर कोई बैठक हो रही है तो ये भी चुनाव है, अब अगर कोई आता है तो बैठक हो रही है तो ये भी तो एक व्यवस्था के अनुरूप ही है। क्योंकि देश में कहा जाता है ना कि अगर जा रहे हैं तो थोड़ा ये भी कर लेंगे, वो हर आदमी करता है। पर यहां पर व्यवस्था केवल ये है कि हमको सरकार पर हमलावर होना है, चाहे वो हमले की बजाय आध्यात्म हो, चाहे हमले की बजाय जनता हो, चाहे हमले की बजाय आतंकवाद हो, कुछ भी हो, उसका रूट कोज कोई नहीं ढूंढता। अभी आतंकी हमला हुआ श्रीनगर में, मैं पूछना चाहता हूं कितने लोगों ने अपने अपने बयान दिए, कितने लोगों ने कहा कि मुझे दुख हुआ, कितने लोगों उन शहीदों के घर पर गए कि हाँ मुझे गरीबों के घर पे जाना चाहिए, शहीदों के घर पे जाना चाहिए, उनके परिजनों से मिलना चाहिए। कोई नहीं जानता। केवल राजनीतिक उद्देश्य को पूर्ण करना ही आज की राजनीति की चरम प्रकाश, पराकाष्ठा हो चुकी है। केवल और केवल बयानबाजी और हम पे क्या कहा और अब हम क्या कहेंगे, केवल इसी जुमलेबाजी की राजनीति आज उत्तर प्रदेश क्या पूरे देश में चल रही है। और बयान कैसे हैं वो आप स्वयं देख लीजिए। देखिए मेरी रिपोर्ट।
अखिलेश यादव जी हैं जो उनके सोच और उनके संस्कारों को दिखाता है। इस तरह की भाषा, ना कोई मर्यादा, ये अपने आप में दिखाता है कि बौखलाहट सपा में कितनी है, उनके नेताओं में कितनी है। लेकिन बयान देने से पहले दो बार सोचना चाहिए कि किसके बारे में किन शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है। अपने से बड़ों के बारे में इन शब्दों का प्रयोग करना ये दुर्भाग्यपूर्ण है और ये सोच भी दिखाता है कि कैसे ये काशी का भी विरोध करते रहे, ये राम मंदिर का भी विरोध करते रहे और इनकी सोच में कहीं ना कहीं ये साफ पनपता है और दर्द भी सामने दिखता है। लेकिन इतना हल्का बयान देना।
किसान की खेती और किसान की किसानी को बर्बाद करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ है। कोरोना के समय पर अगर किसान ने खेत में काम न किया होता तो आपकी अर्थव्यवस्था और चौपट हो जाती। पहले तो तीन कानून लाए गए, बड़े पैमाने पे किसानों को अपमान किया गया, 700 के लगभग किसानों ने ये जान गई और अब वही सरकार के लोग जो काले कानून को तरीके तरह तरह से कहते थे, उसके पक्ष में, उसके खिलाफ, और आज वही लोग पक्ष में बोल रहे हैं। एक महीना नहीं, दो महीना, तीन महीना है, वहीं रहें, अच्छी बात है। वो जगह रहने वाली है, आखिरी समय पर वहीं रहा जाता है बनारस।
तो देखा आपने किस तरह की बयानबाजी आज के समय में होती है कि अगर कोई एक भक्त बन के भी अगर मंदिर जाता है तो उसको उसकी राजनीति ही देखी जाती है। खैर, मौसम चुनाव का गंभीरता है तो विपक्ष किसी भी मामले को हल्का नहीं लेगा और हर मामले में विपक्ष का तंज करना, सत्ता पक्ष का जवाब देना एक प्रकार से परंपरा सी बन गई है, खास तौर से हमारे देश में। चाहे वो मुद्दा राजनीति से जुड़ा हो, चाहे आध्यात्म से जुड़ा हो, चाहे मंदिर से जुड़ा हो, चाहे मस्जिद से जुड़ा हो, पर सबसे बड़ी बात यह है कि जनता के मुद्दों पर बात करना कोई नहीं चाहता। पर जनता के मुद्दों की बात करेगा कौन? यहां पर केवल केवल एक टारगेट किया जाता है। सबसे पहले मुझे ये बात समझ में नहीं आती है कि अगर देश में कुछ भला हो रहा है, कोई अच्छा हो रहा है तो उसकी तारीफ करिए, और अगर उसमें कुछ कमी रह गई है उन कमियों को बताने की राजनीति क्यों नहीं होती? उन कमियों को दुरुस्त करने की राजनीति क्यों नहीं होती? अगर आपका कोई काम था वो किसी ने पूरा कर दिया तो उसको बधाई क्यों नहीं दे सकते? अगर उस काम में कोई कमियां रह गई हैं तो उससे उसका एक मार्गदर्शन क्यों नहीं किया जाता है? केवल हमला बोलना आज की परंपरा नहीं है, ये परंपरा सदियों पुरानी है। पर उस परम, पर उस परंपरा में कभी मर्यादा भी होती थी, आज मर्यादा खत्म हो चुकी है।
आज अलग अलग नामों से लोगों को बुलाया जाता है। और जब से सोशल मीडिया आई है तब से एक प्रकार का उपहास का सिलसिला शुरू हो गया है। किसी को क्या बोलना है, किसी को क्या नहीं बोलना है, ये अब कोई सोचना विचारना नहीं चाहता। केवल राजनीतिक तंज करना आज सत्ता पक्ष और विपक्ष का उद्देश्य बन चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अगर काशी कॉरिडोर की लोकार्पण किया, अगर कोई चीज़ अच्छी बनी है, आध्यात्मिक के लिहाज से अच्छा हुआ है, तो हमें हमेशा उसकी बड़ाई करना चाहिए, उस पर उनको बधाई देना चाहिए कि बहुत बेहतर काम हुआ है। क्योंकि धरोहर तो देश की है, वो धरोहर इंसान मात्र की नहीं है। जो भी बेहतर होता है, जो भी इंफ्रा बनता है, जो भी मंदिर बनता है, जो भी मस्जिद बनती है, जो भी बेहतर होता है, वो धरोहर तो देश की है। जो भी एक्सप्रेस बनता है धरोहर देश की है, उपयोग जनता करती है। अगर अस्पताल बनता है उपयोग जनता करती है, प्लांट लगता है उपयोग जनता करती है। उस लिहाज से बधाई तो देना बनता है, पर यहाँ बधाई नहीं होती है, यहाँ पर केवल उपहास होता है। और ये उपहास केवल उत्तर प्रदेश तक सीमित नहीं है, ये उपहास पूरे देश में है। जहां जो सरकार बैठती है वो अपना काम करती है और विपक्ष का काम होता है उसकी कमियों को गिनाना, पर जो काम बेहतर हो रहा है उसकी तारीफ करना भी विपक्ष का ही काम है। उसके लिए हम दूसरों पर क्यों आश्रित रहेंगे? पर सबसे बड़ी बात यह है कि हम उन्हीं पुराने मुद्दों को गुनगुनाते रहते हैं, बोलते रहते हैं। जो मुद्दे अगर खत्म हुए तो उनको खत्म किया जाए, उनको जीवंत बनाए रहते हैं। चाहे किसान मुद्दा हो, चाहे बेरोजगारी का मुद्दा हो, जब सरकार आती है काम उसके लिए कोई करना नहीं चाहता, करता कोई नहीं है। जब हम विपक्ष में हैं तो हमला बोलेंगे और जब हमारी सरकार आएगी तो कुछ नहीं करेंगे। और यह परंपरा सदियों चली आ रही है हमारे देश में। तो सबसे बड़ी बात यह है, अगर इस परंपरा को निर्वाह कर भी रहे हैं तो कम से कम जनता का भला तो करिए, पर जनता के मुद्दों की बात कोई नहीं करता। जनता के मुद्दों की बात सुनने के लिए यहां पर हम भी खड़े रहते हैं कि कब जनता के मुद्दों की बात होगी, कब लोग बयान देंगे बेरोजगारी पर, कब लोग बयान देंगे महंगाई पर, कब लोग प्रदर्शन करेंगे जनता के लिए। कोई रोड पर उतरना नहीं चाहता, बस एक खाना पूर्ति सी देश में चलती रहती है। क्या हुआ कोई पता नहीं। दोस्तों अभी आप देख रहे हो जिस तरह से ओमिक्रॉन जो फैल रहा है, जो दक्षिण अफ्रीका से शुरू हुआ था, आज देश में, आप पूरे विश्व में लगभग लगभग पैंतालीस से छियालीस देशों में फैल चुका है। भारत में अछूता नहीं है, आठ राज्यों में मरीज आ चुके हैं।
लहर बढ़ रही है, घातक है, वैज्ञानिक दावा कर चुके हैं, और उसके बावजूद तैयारियों पे कोई चर्चा नहीं होती, कोई विचार विमर्श नहीं होता, कोई बयानबाजी नहीं होती। मैं तो उन्हीं बयानबाजी को सुनने के लिए बैठा हूं कि कोई उस पर बयानबाजी कब करेगा, कब बोलेगा, कब कोई सरकार की कार्रवाई की समीक्षा करेगा कि क्या तैयारियां हैं, अगर लहर आती है क्या इंतजाम है, स्वास्थ्य व्यवस्था क्या है, टीकाकरण की प्रगति क्या है, कब तक मैनेज करेंगे, स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की क्या हालत है, कोई समीक्षा नहीं, केवल बयानबाजी। विपक्ष सत्ता पक्ष काम कर रही है, उस पर विपक्ष बयानबाजी करता है और सत्ता पक्ष उसका जवाब देते हैं। तो जो परंपरा चल रही है उसमें कहीं ना कहीं जनता के मुद्दे तो गायब ही हो गए हैं। कि जनता बोलती है कि हमारी तरफ देखिए, जनता जाती है, सुनने जाती है, जनसभा में जाती है, नए नए चुनावी एजेंडे बताए जाते हैं, नए नए चुनावी मैनिफेस्टो बताए जाते हैं, पर कोई जनता को बताना ये नहीं चाहता है कि अगर ये बीमारी आएगी तो मैं तुमको कैसे बचाऊंगा, क्या व्यवस्था है हमारे पास है। लेखा जोखा सरकार अपना पेश करे, पर इस तरफ सत्ता पक्ष हो चाहे विपक्ष हो, जनता तो आपकी ही है, कोई उस मुद्दे पे बात करना नहीं चाहता। तब मजबूरी में हम कलम के सिपाहियों को ये बात बुलंद करनी पड़ती है कि स्वास्थ्य सेवाओं की व्यवस्था की क्या समीक्षा हुई है। योजनाएं हमने पिछली लहर के दौरान बनाई थी, जो योजनाएं हमने पिछली लहर के योजना गठित की थी, जो समितियां बनाई थी, उनमें कहां तक काम हुआ है, ऑक्सीजन प्लांट कहां तक लगे हैं, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं कहां तक दुरुस्त हुई है, किसी को नहीं पता। ना कोई पूछना चाहता है और ना कोई बताना चाहता है। वैसे जनता जनार्दन होती है, पर यहां को जनता को केवल ठगने का काम किया जा रहा है। ठीक है, तमाम व्यवस्थाएं कर रहे हैं, चाहे खाद्यान्न योजना हो, तमाम व्यवस्थाएं हैं, सरकार योजनाएं ला रही है, हर गरीब को पहुंच रहा है, पर जान है तो जहान है। जो बीमारी बढ़ रही है, जो देश के आठ राज्यों में फैल चुकी है, वो बीमारी देश के बाकी राज्यों में भी फैलेगी। क्या व्यवस्थाएं हैं कोई नहीं पता, क्योंकि उसकी सोच करने के लिए जो मेन जो सरकार को समझाने वाला है, उनकी नींद जगाने वाला विपक्ष होता है, वो विपक्ष ही अब तक पता ही नहीं है कि जनता के मुद्दों पर बात कब करेगा। विपक्ष की जानकारी नहीं है कि कब जनता के मुद्दे पर बात की जाएगी।
ये कब व्यवस्था की जाएगी कि आम जनता के मुद्दों की बात करें? ये कब की जाएगी स्वास्थ्य व्यवस्था को लेके सरकार से पूछे कि क्या तैयारियां है आने वाले समय को लेके, अगर लहर आती है तो क्या तैयारियां करेंगे? कुछ नहीं, केवल आदमी को चुनाव सूझ रहा है। चुनाव कैसे कैसे जनता को अपने पक्ष में करें, कैसे पूर्वोत्तर साधें, कैसे पश्चिम साधें, पर जनता को कैसे बचाएं, ये अभी तक किसी ने नहीं सोचा है। और ये बात बहुत ही विचारणीय है कि जैसे जैसे समय बीत रहा है वैसे वैसे वो बीमारी अच्छे प्रकार से शुरू होकर सारे विश्व में फैल रही है और अब हमारा भारत भी अछूता नहीं है। मैं आपको बता चुका हूं कि आठ राज्यों में इसके केस मिल चुके हैं, बढ़ रहा है। जीनोम सीक्वेंसिंग के माध्यम से ये जानकारी आ चुकी है कि ओमिक्रॉन वायरस जो नया वेरिएंट है कोरोना का, उससे संक्रमित हैं। क्या केवल और केवल वैक्सीनेशन के सहारे हम आगे जाएंगे? वैक्सीनेशन की अपनी व्यवस्था है, वो चल रही है, सरकार बड़े पैमाने पर करा रही है, पर कहीं ना कहीं स्वास्थ्य सेवाओं को भी दुरुस्त करना होगा। पर नहीं, यहां पर केवल और केवल मुद्दे हो रहे हैं कि राजनीति को कैसे दुरुस्त किया जाए, और अगर कोई चीज बेहतर हो रही है तो उसको लेके बात भी की जानी चाहिए। पर यहां पर व्यवस्था केवल ये है कि अगर काशी कॉरिडोर का लोकार्पण हो गया है तो सरकार पे हमला बोलें। अरे सरकार पे हमला कभी आम जनता के मुद्दों के लिए भी बोलना चाहिए। जो हो गया वो देश की धरोहर है, जो किया गया बहुत बेहतर किया गया। आध्यात्मिक रूप से लिहाज से काशी में बहुत बेहतर काम हुआ, कॉरिडोर का लोकार्पण हुआ। जो वेद पुराणों में काशी का नाम है उस का नाम को जीवन करने का प्रयास किया गया। पर अगर सरकार उसको कर के रही है तो आपको उसमें बधाई देनी चाहिए, पर उसके साथ ही साथ सरकार को यह भी याद रखना चाहिए कि आध्यात्म के साथ जिंदगी भी है, आध्यात्म के साथ आपको स्वास्थ्य सेवाएं भी देखना है, आध्यात्म के साथ आपको आने वाली लहर के लिए तैयारियां भी करनी है, आध्यात्म के साथ आपको आदमी की जिंदगी भी बचानी है, क्योंकि जान है तो जहान है। पर यह व्यवस्था अब तक, ये ऐसी बात अब तक नहीं आई है। अगर बात होती है तो पुराने मुद्दों पे, जो मुद्दा गर्म होता है चर्चा उसी पे हो जाती है। जैसे आजकल एक ही मुद्दा गर्म चल रहा है, वो है किसान। दोस्तों किसान मुद्दे की बात कर ले, कितने लोग तैयार ध्यान देते हैं किसान ने क्या खाया, किसान को खाद मिल रही कि नहीं मिल रही है, पैसा मिला कि नहीं मिला है। बस मुद्दे को गर्म करते रहो और अपनी राजनीति चमकाते रहो।
अलग इसके भी जाना होगा, अलग इसके भी बात करनी होगी, अलग इसके भी पुनरावर्ती करनी होगी। केवल जो ज्वलंत मुद्दे हैं उनको उठाने से भी अच्छा आप उन मुद्दों के लिए बात करें, उन मुद्दों के लिए सरकार को चेताएं जो मुद्दे आम आदमी की जिंदगी से जुड़े हुए हैं, आम आदमी की व्यवस्थाओं से जुड़े हुए हैं, आम आदमी की बेरोजगारी से जुड़े हुए हैं, आम आदमी की महंगाई से जुड़े हुए हैं। केवल ज्वलंत मुद्दे उठाने का आज विषय नहीं है। राजनीति केवल और केवल जन संबंधी मुद्दों पर भी होनी चाहिए, क्योंकि अगर किसानों की बात करते हैं तो किसान अगर शहीद हुआ किसान आंदोलन में तो हम केवल वहीं गए। इसके अलावा बाकी किसानों को क्या हुआ जो सूखे की चपेट की तरह आत्महत्या कर लिए, उन किसानों के लिए कौन जाएगा जो सूदखोरों के कारण मर गए, जिन्होंने आत्महत्या कर ली। उन किसानों को क्या हुआ जो अपने गांव को सूखे के कारण पलायन करने को मजबूर हो गए। पर उन किसानों की बात यहां पर कोई नहीं करेगा। यहां बात होगी तो केवल किसी कानून की वापसी की, यहां बात होगी तो केवल किसी आंदोलन की, कि सरकार को झुकना पड़ा, सरकार ने कृषि कानून वापस ले लिए। सरकार से भी प्रश्न है, सरकार चाहे तो कृषि कानून के अलावा भी कुछ ऐसी व्यवस्था लागू कर सकती है कि किसानों को लाभ मिले, पर यहां पर ऐसी व्यवस्था लागू करने की विचारधारा की अलग ही चल रही है। अब सरकार आने वाले समय में क्या करता है, करती है, क्या व्यवस्था बनाती, क्या योजना बनाती किसानों के लिए, वो तो वक्त बताएगा। पर एक बात बिल्कुल साफ है कि अब राजनीति आध्यात्म की भी नहीं होनी चाहिए, या राजनीति आम आदमी की जिंदगी से जुड़ी होनी चाहिए। और ये प्रश्न मेरा सभी दलों से है जो विपक्ष में है, सत्ता में है। अगर सत्ता में है अच्छा काम हो रहा है तो विपक्ष को उनकी तारीफ करनी चाहिए। अगर देश की धरोहर को कुछ मिल रहा है, अगर देश के नाम कुछ समर्पित हो रहा है तो उसकी भी तारीफ करना चाहिए, चाहे एक्सप्रेस वे हो, चाहे कॉरिडोर हो, चाहे मंदिर हो, चाहे बड़े अस्पताल हो, या जो भी आम जनता को मिल रहा है, चाहे नई नई सौगातें हों, चाहे परियोजनाएं हों, पर अगर कुछ जनता के बीच सरकार से भूल रही है या कुछ सेवाएं ऐसी हैं जो बाधित हो रही हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं जिन पर अब तक ध्यान नहीं है, तो उसकी जिम्मेदारी को ध्यान दिलाना भी विपक्ष का काम है कि सरकार को याद दिलाए कि चलो ठीक है, ये कर दिया, आपको बधाई हो, पर अब इस तरफ भी ध्यान दे दीजिए, समय नजदीक आ रहा है। तो अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से आज मैं यही लोगों से निवेदन करूंगा कि अगर एक तरफ सौगातें दे रहे हैं तो दूसरी तरफ लोगों के ध्यान भी दीजिए, और एक काम सत्ता का भी है और एक काम विपक्ष का भी है। तो आज के इस मुद्दे में इतना ही। अगले बार किसी नए मुद्दे के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे इजाजत, नमस्कार।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।